प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर हमने Polarography है क्या, इसका बेसिक इंस्ट्रूमेंटेशन किस तरह का होता है। इसके बाद Polarography में जो हम इलेक्ट्रोड यूज़ कर रहे होते हैं, जो कि इलेक्ट्रोड हमारे पास होता है ड्रॉपिंग मरकरी इलेक्ट्रोड, इसके क्या क्या एडवांटेजेस हैं, इसके क्या क्या डिसएडवांटेजेस हैं, ये चीज़ें डिस्कस कर चुके हैं। याद रखिएगा Polarography हम यूज़ कर रहे होते हैं क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव एनालिसिस के लिए। किसके लिए? क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव एनालिसिस के लिए, क्वांटिटेटिव एनालिसिस के लिए। भाई ये बात आपने सिंपल सी याद रखनी है कि इसको क्वालिटेटिव यानी किसी चीज़ की क्वालिटी या नेम ऑफ कंपाउंड को मालूम करने के लिए, नेम ऑफ आयन को मालूम करने के लिए भी यूज़ किया जा सकता है। और इसके अलावा किसी चीज़ की क्वांटिटी को मालूम करने के लिए, खुसूसन आयंस की, आयंस की क्वांटिटी को मालूम करने के लिए Polarography का इस्तेमाल किया जाता है। अब Polarography असल में वोल्टामेट्री की एक टाइप है। अब Polarography में होता क्या है कि हम जो इलेक्ट्रोड यूज़, सिर्फ इलेक्ट्रोड का फ़र्क है, जो इलेक्ट्रोड यूज़ कर रहे होते हैं वो ड्रॉपिंग मरकरी इलेक्ट्रोड है। ये भी तीन इलेक्ट्रोड्स पर मुश्तमिल होता है। इसमें सबसे पहले हमारे पास आ जाता है S C E, saturated calomel electrode. याद रखिएगा सैचुरेटेड कैलोमल इलेक्ट्रोड हमारे पास रेफरेंस इलेक्ट्रोड होता है। क्या होता है? Reference electrode. इसके बाद हमारे पास मेन चीज़ ये वाला जो पूरे का पूरा सामने नज़र आ रहा है, जिसके अंदर हमने रेड कलर की मरकरी डाली हुई है, इसको हम नाम देते हैं वर्किंग इलेक्ट्रोड का। क्या नाम दे रहे होते हैं? ये हमारे पास क्या है? वर्किंग इलेक्ट्रोड। चलो मैं यहाँ पर, ये क्या हमारे पास वर्किंग इलेक्ट्रोड है। अब सारे का सारा काम ऑक्सीडेशन या किसी भी कंपाउंड की रिडक्शन इसी वर्किंग इलेक्ट्रोड पे ही होती है। किस पे हो रही होती है? किसी भी कंपाउंड की ऑक्सीडेशन, रिडक्शन, कोई भी चीज़ होती है वो वर्किंग इलेक्ट्रोड पे हो रही होती है। अच्छा, इसके बाद इस साइड पे आ जाओ, मैंने एक इलेक्ट्रोड बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से इसको जोड़ा हुआ है, सही है। तो ये जो नीचे हमारे पास एच जी पूल है, जो यहाँ से ऐसा ऐसा ड्रॉप बन के नीचे की तरफ गिरता है, क्योंकि मरकरी हैवियर होती है सोल्यूशन से, तो ये नीचे की तरफ गिरेगी, नीचे की तरफ गिरने के बाद यहाँ पर नीचे आके जमा होना शुरू हो जाएगी। और यहाँ पे हमने बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल लगाया होता है और इसको हम एनोड का भी नाम देते हैं और ऑक्सिलरी इलेक्ट्रोड का भी नाम दे रहे होते हैं। यानी कि तीन इलेक्ट्रोड हैं। सबसे पहले सैचुरेटेड कैलोमल इलेक्ट्रोड जो कि रेफरेंस इलेक्ट्रोड है, इसके बाद सेकंड नंबर पे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वह है वर्किंग इलेक्ट्रोड और थर्ड नंबर पे ऑक्सिलरी इलेक्ट्रोड। इसके अलावा हमने यहाँ पे लगाया होता है वोल्ट मीटर, यानी जब हम पोटेंशियल डिफरेंस को वेरी करते हैं पोटेंशियल स्टेट को यूज़ करके, यहाँ से हम पोटेंशियल स्टेट को ये तार आगे पीछे मूव करते हैं, जिसकी वजह से पोटेंशियल डिफरेंस वेरी करता है। आपने पोटेंशियल डिफरेंस को वेरी करना है, वेरी करने के साथ साथ यहाँ से पोटेंशियल डिफरेंस को नोट करना है। नोट करने के साथ साथ आपने यहाँ पे गैल्वानोमीटर से कितना करंट में तब्दीली आ रही है ये चीज़ नोट करनी है। यही दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, गैल्वानोमीटर से करंट को नोट करो, वोल्ट मीटर से पोटेंशियल डिफरेंस को नोट करो, दोनों का कंपैरिजन करके हम ग्राफ बनाते हैं, ग्राफ से कंसंट्रेशन का पता लगा लेते हैं, ग्राफ से कंसंट्रेशन का पता लगा लेते हैं। सही है। तो सिंपल सी बात स्टार्ट करते हैं अभी इसको। याद रखिए ये बिल्कुल सिंपल सा प्रोसीजर है Polarography. अब जो मेन इस लेक्चर के अंदर बात करनी है वो है Polarogram के बारे में। शेप ऑफ Polarogram या Polarogram हेडिंग दे दो, Polarogram. अब Polarogram है क्या? ये हमारे पास असल में ग्राफ है दो चीज़ों के दरमियान में। मैं सिंपल सी डेफिनेशन करूंगा, द ग्राफ बिटवीन, दो चीज़ों के दरमियान में ग्राफ है, द ग्राफ बिटवीन वोल्टेज, आप कितना वोल्टेज अप्लाई कर रहे हो, voltage and current produce, current produce in polarography, in polarography. Polarography के अंदर हमारे पास जो वोल्टेज और जो करंट प्रोड्यूस हो रहा होता है, इससे हमारे पास जो ग्राफ ऑब्टेन होता है इसको हम नाम देते हैं is called, is called polarogram. इसको नाम दे रहे होते हैं Polarogram. याद रखिएगा Polarogram में चंद एक चीज़ें। सबसे पहली बात, वोल्टेज को आपने एक्स एक्सिस के लोंग लेना है या वाई एक्सिस के लोंग। वोल्टेज को हमेशा हम ले रहे होते हैं एक्स एक्सिस के लोंग। वोल्टेज को आपने हमेशा एक्स एक्सिस के लोंग लेना है। सो मैं यहाँ पे यही बात लिखूंगा, voltage is taken, voltage is taken, voltage को लेना है along X axis, along X axis. और इसके बाद जो करंट हम होता है, करंट यहाँ पैदा हो रहा होता है, यहाँ पे ये ऑक्सीडेशन या रिडक्शन होती है जिसकी वजह से यहाँ पे कुछ ना कुछ करंट, कुछ ना कुछ अमाउंट में करंट पैदा होगा। वो जो करंट आपने मेजर करना है वो लेना है वाई एक्सिस के along. Current is taken, is taken on Y axis, current को वाई एक्सिस के अलोंग ले रहा, लेना होता है। चलो जी, ग्राफ किस तरह का बनता है ज़रा गौर कीजिए, ग्राफ बहुत इंपॉर्टेंट है, ग्राफ को समझना। ये हमारे पास ग्राफ कुछ इस तरह का बन रहा होता है। मैं थोड़ा सा बड़ा करके बनाऊंगा ताकि बातें समझ आ जाएं सारी की सारी। इस साइड पे मैंने लेना होता है अप्लाइड वोल्टेज, अप्लाइड वोल्टेज जो कि हम कंपैरिजन करके ले रहे होते हैं, voltage versus S C E, saturated calomel electrode से कंपैरिजन करके वोल्टेज यहाँ पे ले रहे होते हैं। और यहाँ पे लेना होता है करंट। करंट यूजुअली जो हम मेजर कर रहे होते हैं वो माइक्रो एम्पेयर में होता है। किस में होता है? माइक्रो एम्पेयर में यूजुअली। अब जो आपका उस ग्राफ बनता है ना वो कुछ इस तरह का होता है। शुरू में आपका ग्राफ इस तरह का जाएगा, इस तरह का, इस तरह का हमारे पास कुछ ना कुछ करंट पैदा होता रहेगा। फिर सडनली ना यहाँ से, यहाँ से इस तरह, इस तरह का ग्राफ हमारे पास ऑब्टेन हो रहा था। फिर ऊपर जाएगा ना इस तरह, इस तरह ग्राफ ऑब्टेन हो रहा था।
अब ये ग्राफ इसी तरह का क्यों ऑब्टेन हो रहा है, ऊपर नीचे हमें इस तरह की कर्व्स मिल रही होती हैं, ऐसा क्यों होता है, ये चीज़ हमने आज डिस्कस करनी है। तो याद रखिए कि इसमें चंद एक बातें कि जब ग्राफ यहाँ से देखो, यहाँ से सडनली ऊपर की तरफ गया है, इससे पहले पहले जो करंट पैदा हो रहा था इसको हम नाम दे रहे होते हैं रेजिडुअल करंट। क्या नाम दे रहे होते हैं? Residual current. चलो उससे पहले ना एक चीज़ देख लो, मैं यहाँ से ग्राफ का इतना पार्ट लेकर ना यहाँ पे थोड़ा सा इसको नॉमिनेट करूँगा। ये ग्राफ ना आपके पास कुछ इस तरह का बन रहा होता है, इस तरह का। ये वाला पार्ट मैंने इसको लेकर ना थोड़ा सा नॉमिनेट कर दिया इस तरह का, यानी कभी आपका ग्राफ ऊपर की तरफ जा रहा है और कभी आपका ग्राफ नीचे की तरफ आ रहा है। ये बात आपने सिंपल सी जहन में अच्छे तरीके से बिठा लेनी। अब ऐसा होता क्यों है? अच्छा याद रखिएगा हमारे पास जो ड्रॉपिंग मरकरी इलेक्ट्रोड है, यहाँ से आप करंट दे रहे हो, करंट देने के बाद यहाँ से ड्रॉप बनता है। अब देखो जब ड्रॉप बनना स्टार्ट होगा, मैं कहता हूँ सपोज किया जब ड्रॉप बनना स्टार्ट हुआ है, ये मेरे पास अभी ड्रॉप बनना बिल्कुल स्टार्ट हुआ है, बिल्कुल स्टार्ट हुआ है। जब बिल्कुल छोटा सा ड्रॉप होगा इसकी सरफेस एरिया कम होगा, जिसकी वजह से इसके ऊपर कोई भी आयन आके कम चिमटेंगे, इसकी सरफेस के ऊपर आके कम चिमटेंगे, जिसकी वजह से रिडक्शन या ऑक्सीडेशन कम होगी और इसकी वजह से हमारे पास करंट बहुत कम पैदा हो रहा होता है। अब होता क्या है कि ऐसा ऐसा आपका ड्रॉप बड़ा होता है, ऐसा ऐसा ड्रॉप, जिस तरह ड्रॉप बड़ा हुआ इसमें से ऑक्सीडेशन यानी यानी कि जो करंट यहाँ पे पैदा हो रहा होता है, जो गैल्वेनोमीटर से हम मेजर कर रहे होते हैं, उस करंट की मिकदार बढ़ जाएगी। फिर हमारे पास थोड़ा सा और ड्रॉप बढ़ा हुआ, करंट की मिकदार और बड़ी होगी। फिर ड्रॉप और थोड़ा सा बड़ा हुआ, करंट और ज़्यादा हो गया। एक वक्त आएगा ड्रॉप मैक्सिमम साइज पे चला जाएगा, सही है, वहाँ पे करंट आपका बिल्कुल मैक्सिमम हो जाएगा। क्या हो जाएगा? करंट मैक्सिमम हो जाएगा। अगर ये स्ट्रक्चर देखें तो ये सही नहीं बनी, प्रॉपर अगर बनती है ना, मैं प्रॉपर बना देता हूँ, जिस तरह असल में बन रही होती है वो इस तरह की होती है, इस तरह की असल में होती है, सही है। अब क्या हुआ, एक वक्त आया मैक्सिमम करंट यहाँ पे पैदा हुआ, ऊपर की तरफ चला गया मैक्सिमम करंट। फिर क्या हुआ, ये ड्रॉप नीचे की तरफ गिर गया। अब आपका ड्रॉप खत्म हुआ। अब जैसे ही ड्रॉप खत्म हुआ आपका करंट यहाँ से डायरेक्ट ज़ीरो पे आ जाता है, यानी बिल्कुल मिनिमम पे चला जाता है। कहाँ पे चला जाता है? मिनिमम पे करंट चला जाता है। दोबारा फिर क्या हुआ, ड्रॉप ऐसा ऐसा बनना शुरू हुआ, करंट फिर बढ़ता गया, बढ़ता गया, बढ़ता गया, बढ़ता गया, फिर मैक्सिमम पहुंच गया। जब ड्रॉप का साइज़ मैक्सिमम पहुंच जाएगा, क्योंकि जब मैक्सिमम साइज़ होगा इसका सरफेस एरिया बढ़ जाता है, सरफेस एरिया बढ़ने की वजह से इसके ऊपर ज़्यादा आयन आके अटैच हो सकते हैं। ज़्यादा आयन आके अटैच होंगे मतलब उसकी रिडक्शन ज़्यादा हो रही होती है, जिसकी वजह से डिफ्यूजन करंट भी ज़्यादा पैदा हो रहा होता है। इस वजह से हमारे पास इस तरह का ग्राफ पैदा हो रहा है। क्यों ग्राफ पैदा इस तरह का हो रहा है? क्योंकि इसमें जो हम ड्रॉपिंग मरकरी इलेक्ट्रोड यूज़ कर रहे हैं, जैसे ही ड्रॉप बनता है ऐसे ऐसे उसका साइज़ बढ़ता है, साइज़ बढ़ने की वजह से हमारा करंट बढ़ रहा होता है और फिर सडनली जैसे ड्रॉप गिरता है तो यहाँ पर करंट भी गिर जाता है, क्योंकि हमारे पास ड्रॉप है ही नहीं है, तो इसलिए करंट मिनिमम पे पहुँच गया।
फिर दोबारा क्या हुआ, करंट ऐसा ऐसा दोबारा फिर बढ़ना शुरू हो जाता है। किस तरह, क्योंकि ड्रॉप बड़ा होना शुरू हो जाता है। क्या होता है, ड्रॉप ऐसा ऐसा बड़ा होना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से यहाँ पे करंट की मिकदार ऐसा ऐसा दोबारा फिर बढ़नी शुरू हो जाती है। तो देखो अब ग्राफ या आपका इस तरह का बन रहा है, ये देखो ये ग्राफ किस तरह का बन रहा है, इस तरह का। अगर आप इसकी एवरेज निकालना चाहते हो, देखो ये हमारे पास जो लिमिटिंग करंट है, ये हमारे पास लोअर लिमिटिंग करंट है, आई मैं लो कह देता हूँ, और ये आई मैक्सिमम है, ये क्या हमारे पास मैक्सिमम। तो हम क्या करते हैं, ग्राफ हमेशा बना रहे हैं इसके सेंटर में, ये वाला इस तरह की लाइन ड्रा कर लेते हैं, बिल्कुल सेंटर में हो तो हम ये अमूमन कर रहे होते हैं काम कि बिल्कुल लोअर और अपर साइड में दो पे डिवाइड करो और हमारे पास जो भी लाइन आएगी वो हमारे पास एक्चुअल में लाइन होगी। वो क्या होगी, एक्चुअल में लाइन होगी। सिर्फ इसका देखें, अब कोई बंदा आपसे पूछ ले कि ग्राफ बन रहा है, अब यहाँ पे हम कौन सी वैल्यू लें, नीचे वाली लें, यहाँ वाली लें, यहाँ वाली लें, तो सिंपल सा आंसर ये है कि ऊपर वाले करंट को और नीचे वाले करंट दोनों को जमा करो, दो पे डिवाइड करो, डिवाइड करने के बाद आपके पास एक स्ट्रेट लाइन आ जाएगी जो कि लिमिटिंग करंट की होगी। अब इसको ये बात तो हमने एक्सप्लेन कर ली कि ये आपका ग्राफ इस तरह इस तरह इस तरह क्यों आ रहा है, यानी ये सी सा की फॉर्म में, सही है, ये जिस तरह ये आरी के दांत नहीं होते जो आरी होती है, इसी तरह का हमारे पास क्यों ग्राफ आ रहा होता है। इसकी रीज़न पता चल गई है कि हमारे पास जो इंस्ट्रूमेंट यूज़ हो रहा होता है उसमें काम जो इलेक्ट्रोड है जिसके ऊपर करंट आके पैदा होना होता है, जिसके ऊपर आके आयंस ने जुड़ना होता है, जिसके ऊपर आके आयंस ने जुड़ना होता है, वो इलेक्ट्रोड ही ऐसा ऐसा बड़ा होता है, जैसे बड़ा होगा करंट ऐसा ऐसा बढ़ता है। फिर सडनली वो इलेक्ट्रोड नीचे की तरफ गिरा, गिरने की वजह से करंट सडनली कम हो गया। करंट क्या हो गया, सडनली कम हो गया। अब हमने इस ग्राफ को मज़ीद एक्सप्लेन करना है। देखो यहाँ से लेकर यहाँ तक आपका ग्राफ तकरीबन तकरीबन थोड़ा सा करंट पैदा हो रहा है, फिर सडनली करंट बढ़ गया, फिर सडनली क्या हुआ, करंट बढ़ गया, सडनली के बाद दोबारा फिर करंट आपका फिक्स हो गया, करंट दोबारा फिर फिक्स हो गया। अब ये सारी की सारी बातें हमने यहाँ पे लिखनी है। चलो इसका ना पहले एक स्क्रीनशॉट ले लो, इतने का पहले ले लो, बाकी बातें हम बाद में करेंगे जल्दी से। चलो स्टार्ट करते हैं अपनी बातें को नेक्स्ट, कि जो हमने ग्राफ वगैरह बनाया है ये हमें क्या क्या इन्फॉर्मेशन बता रहा होता है। देखो अगर आपने वोल्टामेट्री के लेक्चर सुने हैं ना, तो ये वाला आपको ग्राफ कुछ भी नहीं कहेगा, सारा कुछ वही है ऑलमोस्ट मैक्सिमम। जो चीज़ चेंज थी वो मैंने बता दी है, किस चीज़ पर गौर करना था इस चीज़ पे, वो मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन कर दिया है, बाकी सारे का सारी चीज़ें वही हैं। देखो यहाँ से लेके यहाँ तक का करंट जो होता है ना वो थोड़ा थोड़ा पैदा होता रहता है। इस करंट को कहते हैं रेजिडुअल करंट। ये क्या हमारे पास सबसे शुरू में हमारे पास पैदा हो रहा था रेजिडुअल करंट, रेजिडुअल करंट। और याद रखिए ये आपका करंट एनालाइट आयन की वजह से नहीं होता, जिसको आप मालूम करना चाहते हैं, जिसकी क्वांटिटी को मालूम करना चाहते हैं, ये उन आयंस की वजह से करंट नहीं पैदा हो रहा, बल्कि ये इम्प्योरिटीज़ की वजह से करंट पैदा हो रहा है।
Residual current is produce, residual current is produce, current is produce, residual current पैदा हो रहा है due to impurities, due to impurities, impurities, impurities की वजह से करंट पैदा हो रहा था। और वो इम्प्योरिटी में भी आपका फेराडिक करंट पैदा करें या फिर नॉन फेराडिक करंट भी पैदा कर सकती हैं। कौन सा? ये में भी फेराडिक करंट पैदा करें, ये मतलब आपकी इम्प्योरिटीज़ की ऑक्सीडेशन या रिडक्शन हो, और मे भी नॉन फेराडिक करंट भी हो सकता है, नॉन फेराडिक करंट। और ऐसा करंट जो कि ऑक्सीडेशन या रिडक्शन की वजह से पैदा ना हो रहा, उसको नॉन फेराडिक करंट का, करंट का नाम दे रहे होते हैं। इसके बाद यहाँ पर गौर करो, हमारे पास क्या हुआ, यहाँ सडनली ऊपर की तरफ ग्राफ बढ़ गया। अब इसको हम नाम दे रहे होते हैं डिफ्यूजन करंट का। नेक्स्ट क्या है हमारे पास, डिफ्यूजन करंट। अब डिफ्यूजन करंट कौन सा होता है? अब ऐसा करंट जो कि एनालाइट की ऑक्सीडेशन या रिडक्शन की वजह से पैदा हो, दोबारा सुन लो, ऐसा करंट जो एनालाइट की ऑक्सीडेशन या रिडक्शन की वजह से या रिडॉक्स रिएक्शन की वजह से पैदा हो रहा होता है, उसको हम नाम देते हैं डिफ्यूजन करंट। यहाँ पर यही बात लिखूंगा, the current which is produce, the current produce due to, due to the oxidation, oxidation और रिडक्शन ऑफ एनालाइट, और reduction of analyte, of analyte. ऐसा करंट जो ऑक्सीडेशन या रिडक्शन एनालाइट की जो आप पहचान करना चाहते हो, जिसके कंसंट्रेशन को मालूम करना चाहते हो, तो उसकी ऑक्सीडेशन या रिडक्शन की वजह से पैदा होता है, उसको हम नाम दे रहे होते हैं डिफ्यूजन करंट। देखो हमारे पास डिफ्यूजन करंट होता क्या है, देखो जिस तरह मेरे पास मैं सिंपल से यहाँ पर डायग्राम बना लेता हूँ ताकि बात समझ में आ जाए। इसके ऊपर मैंने ड्रॉपिंग मरकरी इलेक्ट्रोड बना लिया है, ये मेरे पास यहाँ पे ड्रॉपिंग मरकरी इलेक्ट्रोड है, यहाँ पे ड्रॉप बना हुआ है। अब यहाँ पे आप क्या करते हो, ऐसा ऐसा पोटेंशियल डिफरेंस को बढ़ाते हो। देखो इस साइड पे क्या होता जा रहा है, ऐसा ऐसा पोटेंशियल डिफरेंस वेरी करता जा रहा है। जिस तरह पोटेंशियल डिफरेंस वेरी करते जाते हो, देखो आपके अंदर जो भी आयंस मौजूद होंगे, एक स्पेसिफिक पोटेंशियल डिफरेंस पे उनकी ऑक्सीडेशन या रिडक्शन होती है। मैं कहता हूँ सपोज किया इनकी ऑक्सीडेशन या रिडक्शन सपोज कर रहा हूँ वन पॉइंट टू वोल्ट पे होती है। कितने पे? वन पॉइंट टू वोल्ट पे। अगर मैं करंट देता हूँ वन पॉइंट ज़ीरो वोल्ट तो ये इसकी तरफ मूव नहीं करेंगे और ना ही ऑक्सीडेशन होगी ना ही रिडक्शन होगी। अगर मैं पॉइंट फोर वोल्ट देता हूँ तो फिर भी कुछ भी नहीं होगा। अगर मैं वन पॉइंट टू वोल्ट दूंगा तो ये इसकी तरफ मूव करेंगे, मूव करने की वजह से ऑक्सीडेशन या रिडक्शन होगी, जिसकी वजह से करंट पैदा हो रहा होता है। इसी वजह से आप शुरू में करंट तो दे रहे हो, यानी वोल्टेज तो अप्लाई कर रहे हो, लेकिन करंट पैदा नहीं हो रहा। रीज़न पीछे क्या है कि यहाँ पे आपके एनालाइट आयन की ऑक्सीडेशन या रिडक्शन होती नहीं है।
क्या नहीं होता? एनालाइट आयन की ऑक्सीडेशन या रिडक्शन हो ही नहीं रही होती। अब इसके बाद होता क्या है कि एक वक्त पे जाके हमारे पास मैक्सिमम करंट ऑब्टेन हो जाता है। क्या हो जाता है? मैक्सिमम करंट, और इसको हम नाम देते हैं लिमिटिंग करंट का। लिमिटिंग करंट का नाम दे रहे होते हैं। चलो अब लिमिटिंग करंट क्या होता है? अब देखो वोल्टेज को बढ़ाते जा रहे हो, एक वक्त आया मैक्सिमम, यहाँ पे इस वोल्टेज पे आपका मैक्सिमम करंट पैदा हो गया। कितना हो गया? मैक्सिमम। जितना करंट पैदा हो सकता था आपने उतना करंट पैदा कर लिया है, या जितने एनालाइट यहाँ पे रिड्यूस या ऑक्सीडाइज हो सकते थे वो उतने आयन यहाँ पे ऑक्सीडाइज भी हो रहे हैं, रिड्यूस भी हो रहे हैं, लेकिन इससे ज़्यादा नहीं करंट पैदा हो रहा है। और ये जो आपका डिफ्यूजन करंट होता है ना, ये यूजुअली यूजुअली डिपेंड कर रहा होता है कंसंट्रेशन पे, सॉरी लिमिटिंग करंट। सही, limiting current, limiting current is the maximum current, is the maximum current obtained in polarography, in polarography, G R A P H Y, polarography के अंदर जो मैक्सिमम करंट हमारे पास ऑब्टेन हो रहा होता है वो कौन सा है? लिमिटिंग करंट। अब थोड़ी सी चीज़ें यहाँ पे सीख लीजिएगा। यहाँ पे डिफ्यूजन करंट को कैलकुलेट करने के लिए हमारे पास एक इल्कोविक इक्वेशन है। सही, diffusion current can be calculated by using Ilkovic equation. Diffusion current, जो डिफ्यूजन करंट है इसको हम कैलकुलेट करने के लिए इल्कोविक इक्वेशन का इस्तेमाल कर रहे होते हैं। Can be calculated, can be calculated by using, ये इक्वेशन का नाम याद रखिएगा, इल्कोविक, इल्कोविक इक्वेशन। इल्कोविक इक्वेशन को यूज़ करके आप किसी भी एनालाइट के लिए कितना करंट पैदा होगा इस चीज़ को मालूम कर सकते हो। देखो हमारे पास जो इल्कोविक इक्वेशन है बिल्कुल सिंपल सी है कि I D maximum, I D maximum ये बराबर होता है seven zero six N D one by two, इसके बाद हमारे पास M two by three into T one by six आगे सी। इसके अलावा एक है I D diffusion current, ये मैक्सिमम डिफ्यूजन करंट के लिए इक्वेशन है, और ये हमारे पास है एवरेज, जो हमने यहाँ पे एवरेज निकाली ये वाला, सही। एवरेज डिफ्यूजन करंट कितना पैदा होता है, हो रहा होगा, उसके लिए हमारे पास जो इक्वेशन है वो है सिक्स जीरो सेवन, यानी इसका तो तरतीब है सेवन जीरो सिक्स की, उसकी रिवर्स कर देनी है सिक्स जीरो सेवन, बाकी सारा कुछ वही है। N D one by two M two by three T one by six, ये पावर है T raise to power one by six और सी है।
अब ये वाली हमारे पास इल्कोविक इक्वेशन है मैक्सिमम डिफ्यूजन करंट को मालूम करने के लिए या फिर एवरेज डिफ्यूजन करंट को मालूम करने के लिए। अब यहाँ मैंने कुछ टर्म्स इस्तेमाल की हैं। सबसे पहले हमारे पास आईडी है डिफ्यूजन करंट, डिफ्यूजन करंट है। इसके बाद हमारे पास एन है number of electron involve in a redox chemical reaction. Number of electron, simple बात है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है किसी भी रिडॉक्स केमिकल रिएक्शन के अंदर, यानी कि जब आपके यहाँ पे ऑक्सीडेशन या रिडक्शन हो रही होती है, यहाँ पे कितने इलेक्ट्रॉन कोई भी एटम लूज कर रहा है या गेन कर रहा है, ये उसके नंबर है। इसके बाद हमारे पास आ जाता है डी। डी है हमारे पास diffusion coefficient of electroactive species, यानी सिंपल याद रखो ये डिफ्यूजन कोफिशिएंट है, डिफ्यूजन कोफिशिएंट, कोफिशिएंट। एम क्या है? एम है हमारे पास rate of mass flow of mercury in capillary. हमारे पास जो कैपिलरी होती है जिसके अंदर से मरकरी नीचे की तरफ फ्लो कर रही है, तो उसका रेट ऑफ फ्लो कितना है, ये क्या है, rate flow, rate flow of H G from capillary. इसके बाद हमारे पास लास्ट वाला जी टाइम, ठीक है, time at life time of mercury drop, ये क्या हमारे पास life time of, time of H G drop, H G drop. ये जो हमारे पास मरकरी ड्रॉप है इसका लाइफ टाइम कितना है। लाइफ टाइम किसको कहते हैं, यानी ये यहाँ से बनना शुरू होता है ऐसा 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 ऐसा, एक वक्त आता है ये नीचे गिर जाता है, यानी कितना वक्त लगा है इसको पूरा बनने के लिए और नीचे गिरने के लिए, इसको हम नाम देते हैं लाइफ टाइम का। लो ये था जी हमारे पास polarography में Polarogram. सिंपल सा है, कोई इतना ज़्यादा मुश्किल चीज़ नहीं है, सिंपल सी बातें याद रखिए। अगर प्रीवियस लेक्चर लिए हुए हैं ना तो फिर आपके लिए बड़ा ईजी है, सही। अगर नहीं लिए तो जाके वोल्टामेट्री के पहले लेक्चर सुनो, क्योंकि ये सारी की सारी बेस इसकी वोल्टामेट्री पे है। वोल्टामेट्री समझ आ गई तो फिर आप polarography पे आओ, सही है। वोल्टामेट्री कम से कम कोई बारह तेरह लेक्चर बने हुए हैं, आप जाके सुन सकते हैं। वोल्टामेट्री के ही बारह तेरह लेक्चर बने हुए हैं। और polarography हमने कुछ ऐसे लेक्चर्स हैं, मैंने पहले बताया था, कुछ ऐसे ऐसे लेक्चर्स हैं जो वोल्टामेट्री के और polarography के सेम हैं, जिसमें डिफ्यूजन करंट क्या होता है, लिमिटिंग करंट क्या होता है, सही है। तो हमारे पास जो इलेक्ट्रोड्स होते हैं, तीन इलेक्ट्रोड्स कौन कौन से होते हैं, इनके क्या क्या फंक्शंस होते हैं, ये सारी की सारी चीज़ें। और मैस ट्रांसपोर्ट, एक जगह से दूसरी जगह हमारे पास जो आयंस मूव कर रहे होते हैं वो किन किन चीज़ों पे डिपेंड करते हैं, सही है। तो ये सारी की सारी चीज़ें हमने वोल्टामेट्री के अंदर डिस्कस कर ली हैं। सो वही चीज़ें हैं सारी की सारी polarography के अंदर। हम वो चीज़ें कर रहे हैं जो कि वहाँ पे और यहाँ पे थोड़ी थोड़ी चेंज है। तो यही हमारे पास आज का लेक्चर। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। इसका स्क्रीनशॉट लाजमी ले लीजिएगा।